अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे और दुआ करती हूँ कि जहाँ भी रहें अल्लाह पाक की रहमतों के साए में रहें, खुश और आबाद रहें और हमारे साथ साथ रहें। एक नए vlog के साथ हाजिर हूँ। होपफुली ये vlog भी आपको बहुत अच्छा लगेगा। इससे भी हमेशा की तरह आप अपना भरपूर साथ और भरपूर प्यार देंगे। आएँ मेरे साथ पिछले कुछ दिनों की रूटीन को एंजॉय करें।
लास्ट vlog में मैंने आप सबको ऑनियन ऑयल का रिव्यू दिया था और बताया था कि वैसे तो बेनिफिट्स हैं, बहुत सारे लोगों से उसके अच्छे रिव्यूज़ मिल रहे हैं, लेकिन हमें वो सूट नहीं किया क्योंकि ये सच है कि हर चीज़ हर शख्स के लिए नहीं होती, सबके बालों की नौइयत मुख्तलिफ होती है, तो उसके लिए डिफरेंट सॉल्यूशंस रिक्वायर्ड होते हैं। तो यहाँ पर आंवले, रीठे, सिकाकाई का पाउडर मैंने बाज़ार से मंगवाया था। उसका एक एक चम्मच लेके उसमें 2 ग्लास पानी ऐड करके ओवरनाइट के लिए मैंने उसे भिगो दिया था और छोड़ दिया था। फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग में सब कामों से फ्री होके मैंने उसे चूल्हे पे रखा और उसे अच्छी तरह से पका के जब वो आधा रह गया तो उसे मैंने उतार के ठंडा कर लिया और जब वो ठंडा हो गया तो उसे स्टेन कर लिया। स्टेन करने वाला प्रोसेस दिखाना मुझे याद नहीं रहा। फिर उसे एक बॉटल में डाल के रख लिया है और बाल धोने से हाफ एन आवर पहले उसे तेल की तरह बालों में लगा के, बालों की जड़ों में लगा के तो छोड़ दें। फिर उसके बाद बाल अच्छे से अपना शैम्पू कर लें तो अच्छा रिज़ल्ट मिला है। 2-3 वॉश के बाद ही हेयर फॉल काफ़ी कम हुआ है। होपफुली आगे मज़ीद बेहतरी आएगी। तो मैंने सोचा इस रेमेडी से हमें फ़ायदा हुआ है, तो आप में से भी जिस किसी को कोई रेमेडी सूट नहीं करती तो वो ये नानी दादी के तरीक़ों को अपनाएं। हमें याद है शादी से पहले भी हमने एक दफ़ा इसे यूज़ किया था, तब भी बहुत फ़ायदा हुआ था, लेकिन तब हम इसे साबत ले आए थे। ये पाउडर वाली सहूलत तब अवेलेबल नहीं होती थी। घर में ला के जो उसे कूटना शुरू किया मैंने, मेरी सिस्टर्स ने और कज़न्स ने मिल के, और फिर छींक छींक के बुरा हाल हो गया, नाक और आंखों से पानी निकल निकल के। तो उसके बाद तो तौबा की, बस वही जो बना के रखा उसे यूज़ किया, दोबारा कभी भी इस्तेमाल नहीं किया। तो अब मुझे पता चला था कि ये पाउडर फॉर्म में मिलता है, तो इसलिए मंगवा के इसे इस्तेमाल कर लिया।
बच्चों से भी और फेसबुक से भी पता चला कि आज बाहर धूप निकली हुई है, सब धूप इंजॉय कर रहे होंगे। जिन जिन को अवेलेबल है वो ज़रूर इंजॉय करें। हमें तो मौका नहीं मिलेगा तो हम धूप नहीं ऑरेंजेस इंजॉय करते हैं। जी तो आप सबसे मैंने बोला था कि प्रेशर कुकर की ये ब्लैक बेल्ट यूज़ करके इसका रिव्यू आपको दूंगी। तो ये बहुत अच्छी बेल्ट है। स्किन कलर की जो बेल्ट्स मैं यूज़ करती रही हूँ वो 3-4 पकवाई के बाद लूज़ हो जाती थी, उनका साइज़ बड़ा हो जाता था और फिर वो सही नहीं काम करती थी। तो इसकी स्टिफनेस हालांकि तब से लेके अब तक यूज़ कर रही हूँ, बिल्कुल ठीक है। हाँ, थोड़ा सा प्रॉब्लम ये पेश आ रहा है कि इसको बंद करने में थोड़ा ज़ोर ज़रूरत से ज़्यादा लगता है, फिर इसका जो लीड मूव करता है। तो यहाँ आज हमने क्या बनाया है, इसमें हमने बनाए हैं ब्लैक चने, ऑलमोस्ट डन है।
इसके साथ हमने बॉईल किए हैं ज़ीरा राइस। तो ये हमारा डिनर रेडी है, बच्चे आएंगे तो फिर साथ मिलके इंशाल्लाह खाना खाएंगे।
और फिर हो गया ये नेक्स्ट डे यानी संडे, और संडे की रूटीन बहुत लेज़ी रही हर दफ़ा की तरह ही। एक तो सो के लेट उठते हैं, फिर नाश्ता लेट होता है और उसके बाद लॉन्ड्री चलती रहती है। और इस दफ़ा तो औरंगज़ेब ने मैकेनिक की शॉप भी खोल ली। दोनों बाइक्स ही प्रॉब्लम कर रही थी, कुछ टाइम की शॉर्टेज होती है, कुछ फाइनेंस की शॉर्टेज होती है, तो बस वो काम लंबा ही होता चला जाता है। और इस दफ़ा भी संडे टास्क में ये फ़ाइनल था कि इस दफ़ा बाइक्स का कोई छोटा मोटा काम ज़रूर करेंगे, लेकिन फिर पहले मॉर्निंग में पानी भर के लाए और उसके बाद ग्रॉसरी वगैरह करनी थी वो सारी की। फिर आके मोबाइल भी ले आए अकीब की बाइक के लिए, वो मोबाइल उसकी बाइक में डाला और उसकी लाइट्स वगैरह ठीक की। फिर आ गई उनकी अपनी बाइक की बारी, और सब फादर्स की तरह जैसे वो अपनी चीज़ों को निगलेक्ट करते हैं, अपनी बाइक को उन्होंने कहा अच्छा चलें कोई नहीं, इसको नेक्स्ट संडे में देखेंगे अगर टाइम मिला तो, अभी सिर्फ सफाई सुथराई से ही काम चला लेते हैं। और संडे में अगर किसी गेस्ट के आने का पता हो फिर तो मॉर्निंग में ही बच्चों को उठा के रूम क्लीन कर दिया जाता है। अदरवाइज़ बच्चे चूँकि पूरा हफ्ता अपनी एक्टिविटीज़ में बिज़ी रहते हैं तो संडे में बिस्तर छोड़ने पर बिल्कुल रजामंद नहीं होते। नान चनों का नाश्ता बाज़ार से आया था और वो खासा लेट किया था, उसके बाद ऑरेंजेस खा लिए और फिर शाम में डिनर टाइम पे बर्गर पैटी पड़े हुए थे घर में, वो इन्हें बर्गर बना दिए और इस तरह संडे भी अच्छा गुजर गया।
जी देखा आपने, कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। ये था मेरा आज का छोटा सा vlog, होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, लाइक के बटन को प्रेस ज़रूर करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि नई आने वाली सब वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल सके। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। इंशाल्लाह बहुत जल्द आऊँगी एक नए vlog के साथ। बहुत सारी दुआएं और प्यार आप सबके लिए। अल्लाह हाफिज़।